सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहेगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवचार सी सूरत कितनी भी अच्छी क्यों न हो अगर सीरत ही खराब हो तो चार दिन बाद सूरत भी खराब लगने लगती है और सूरत कितनी भी खराब हो अगर सीरत अच्छी है तो चार दिन बाद वही सूरत दुनिया का सबसे खुब सूरत चेहरा बन जाता है इसलिए सूरत नहीं, सीरत सवारे, अच्छा वक्त उसी का होता है, जो किसी का बुरा नहीं सोचती, भगवान कहती हैं, मत सोच की तेरा सपना पूरा क्यों नहीं होता, हिम्मत वालों का इरादा कभी अधूरा नहीं होता, जिस इंसान के कर्म अच्छे होती हैं, उसके जीवन में कभी अंधेरा नहीं होता कैसे हो पाएगी सहीं इंसान की पहचान दोनों ही नकली हो चुके आसु और मुस्कान आज का पंचांग 25 फरवरी दो हशार 23 दें शनीवार फागुन मास के शुक्लपक्ष के सश्टी तिथी रातरी 12 बचकर 20 मिलड तक रहेगी इसके उपरान सब्तमी तिथी प्रारम हो चाईगी भर्णी नामक नक्छत्र रातरी 3 बचकर 69 मिलड तक रहेगी इसके उपरान कृती का नामक नक्छत्र प्रारम हुचाईगी आज कर आहुकाल अर्थाद दिन का सबसे असुप सम्में सुबह नौ बचकर 41 मिलट सी 11 बचकर 7 मिलट तक रहेगा आज का भी जीत महुरत अर्थाद दिन का सबसे सुप सम्में दुपहर 12 बचकर 9 मिलट सी 12 बचकर 55 मिलट तक रहेगा आज चंद्रमा मेश राश पर संशार करेगी और आज शूर्य कुम्राशी पर रहेंगे मकर्रा से 25 फरवरे 2 हशार 23 दें शनिवार आप नीजे और पेशवर रूप से सर्वस्त रिष्ट जगह पर हैं अपने ताकवत और शीमाओं के बारे में जाने अपने आत्म मुल्य के अधार के साथ अपने रशना विश्वास की कमी में करना सिखाईगा घरेलू मुद्दो और ववशाय सम्मंधित आमदनी के बारी में विचार करेंगी अपने आपको शांत रखें और गुस्से पर नियंतरन रखें जो मंजीलों को पानी की चाहत रखती हैं वो समुंदरों पर भी पत्थरों के पुल ब प्रतित होगा आपके व्यक्तित्व में भी शकरात्मक बदलावाईगा ज्यादा कामों पर फोकस करनी की कोशिश में एक काम भी पूरा नहीं होगा समया आपके पक्षे में इसलिए सही गलत बातों को ठीक से समस्ते हुए काम करी नियमों से सम्मंधित जो समस्याएं हैं व सम्मंधित दिक्कत दूर करने का प्रयतन दोनों पक्षों के द्वारे किया जा सकता है आप से प्रेम बढ़ने लगेगा शौधान्या किसे पॉलीशे अध्वा प्रॉपर्टी में निवेश करने से पहले उचे जानकारी लेना जिरूरी है अपने वैभार में थोड़ा उपसूरत और व्यक्तित्व का खास ख्यार रखें कोई रिस्ता आपको खुशी नहीं दे रहा हो तो उसे समाप्त करना ही उचित है यादर के रिस्ते में दोनों तरफ से प्रयास होने आवश्यक है आप नीची काम की तुलना में लोगों की सेवा करने में अधिक रूची यह जीवन कब वो चड़न है जब अप्यार और परिवार के कारियों में भी संतूलन बनाये रखेंगे आपका गुस्सा रोमेंटिक रिस्ते को कसौला कर सकता है लेकिन सांत रखें लेकिन सांत रहें क्योंकि आपके चार्म से आपका सांती ज्यादा देर दूर नहीं रह प करने का आपकी मेहनत और इमांदारी का बढ़िया परणाम भी आपको मलने वाला है खुसी के पल में एहंकार का त्याग करके आगे बढ़ें सबके आकर्शन का केंदर आचा आप ही हैं कारिस्थल पर आपके प्रदर्शन के कारना आपको सम्मान और प्रसंसा मिलेंगी आप बात करती हैं सेहत की कब जो और गैस की परशानी रहेगे जिसकी वज़े से आपकी कार्शमता भी प्रभावित होगी मेहलाओं को अपनी सेहत का ख्यार रखना होगा आजश का उपआए आशप्षनी भगवान जी को तिल का तिल चड़हें शुब रहेगा दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में जीवन में हमेशा सकरात्मक सुच के साथ आगे बढ़ती रहें आपका दे शुब हूँ